हालो दोस्तों SSC GT का एक्जाम इस बार टूटल 36 सिप्टों में कम्पलीट कराए गया है तो आज किस वीडियो में सभी 36 सिप्टों के एबरेज स्कूर के दार पर देखने पाले हैं कि इस बार SSC GT में कौन से से 10 सिप्ट है जो की सबसे हाड है और इन 10 सिप्ट में जितने भी कंडिडेट का एक्जाम हुआ है उन सभी कंडिडेट को नॉर्मलाजेशन में बहुती ज़्यादा मिलने बाला है और इस बार नॉर्मलाजेशन में SSC GT 2021 बरती के मुकाबले किस तरह से ज़्यादा मार्क्स बरने बाले हैं इसके लेटर भी आप सभी को डीटेल में समझाने बाले इसलिए आप सभी वीडियो को पूरा वज़त देखेगा तो चलिए आज कब वीडियो स्टाट करते हैं सबसे पहले जानते हैं कि इस बार नॉर्मलाजेशन होने के बाद SSC GT 2021 बरती के मुकाबले ज़्यादा मार्क्स के उबरेंगे और SSC GT 2021 बरती में हाइस्ट नॉर्मलाजेशन होने के बाद कितने मार्क्स बरती और इस बार हाइस्ट नॉर्मलाजेशन होने के बाद कितने मार माक्स का होता है सव माक्स के एक्जाम के तुलन में दो सव माक्स के एकजाम में जैदा माक्स बरते हैं Now आप सभी को आगे प्रूब भी दिखाने वाले हैं इसलिए इस बार से जीटी का एक्जाम टूटल एक सो साट मार्स का हुआ है इसलिए इस बार से जीटी में नौर्म लेशन होने के बाद पहले के तुलना में यानि की दो जार एक्जाम के तुलना में नौर्म लेशन में ज् सब्सक्राइब का रो मार्स अंठावन पॉइंट फाइब है वह नॉर्मलाइजे स्कूर देख सकते हैं कि बहत्तर पॉइंट फाइब यानि की नॉर्मलाइशन होने के बाद सासी जीटी 2021 एक्जाम में हाईस्ट 14 मार्स तक बढ़े थे सासी जीटी 2021 में टूटल 100 मार्स का पेपर हुआता हूं है आप सभी सासी सीजेल 2021 की एक कंडेट का स्कूर चाट देख सकते हैं SSCCL का आप सभी को पता है कि टूटल 200 marks का एक्जाम होता है आप सभी देख सकते हैं कि स्कंडेट का row score 162.5 है वो इन normalize score देख सकते हैं कि 183.19 है यानि कि normalization होने के बाद इस कंडेट की लगबग 21 नमबर तक बड़े थे तो आप सभी ने देखा कि 100 marks के एक्जाम की तुला में 200 marks के एक्जाम में normalization होने के बाद ज्यादा marks बड़ते हैं तो पिछले बार SSCCD का एक्जाम टूटल 100 marks का हुआ था लेकिन इस बार total 160 marks का हुआ है और पिछले बार normalization होने के बाद highest 14 नमर तक बड़े थे आप सभी देख सकते हैं कि सबसे हाड शिफ्ट में आप सभी के तेरह जनवरी के फोर्त है अबसे नवैं की सबसे हाड शिफ्ट है जो shift easy रहता है उस shift में candidate अच्छे score करते हैं जिस कारण उस shift का average score बर जाता यानि कि way shift easy हो जाता है जो shift hard रहता है उस shift में candidate अच्छे score नहीं कर पाते हैं जिस कारण उस shift का average score कम हो जाता है यानि कि way shift, hard shift कर लाते हैं तो यह जो 10 shift के बारे में अभी आप सभी को पता हैं इन 10 shift का average score सबसे कमा यानि कि यह 10 shift सबसे hard shift में है इन 10 shift में जिस भी candidate का exam हुआ है उन सभी candidate को normalization में बहुत ही ज़्यादा फाइदा मिलने वाला है तो चलिए आज कब दो समाप्त करते हैं sscgd exam के लेटर जैसे quality test अपड़िट आगी आप सभी को वीडियो के मादम से जानकारी देदेंगे इसके लब लोग चैनल को सबस्क्राइब करें वीडियो को ज़दा ज़दा सब्सेर करें और लाइक करें तो चलिए आज कब दो समाप्त करते हैं वीडियो देखने के लाप सभी का धन्यवाद